Hello friends, welcome to study bus, एक और important MBA college, IMT के फॉर्म्स भी आउट हो चुके हैं, IMT को इंडिया का one of the best college in marketing भी बोल जाता है, तो इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में बताने वाल हूँ क्या के important dates हैं, IMT के multiple campuses हैं, गाजियाबाद campus है, नाथपूर है, हैधराबाद है, दूबई है, इसमें स कौन-कौन से best campus है, जहाँ पर आपको focus करना चाहिए, cut-offs कहा रहती हैं उन सबकी, इसके साथ ही कौन-कौन से exam accept होंगे, placement scenario क्या चल रहा है, and end में बताऊंगा, आपको apply करना चाहिए, या फिर नहीं करना चाहिए, so my name is Saurabh Kuthari, let's start, तो सबसे पहले बही चैनल को subscribe कर लो, and bell icon को press कर देना, ताकि ऐसी जितनी भी important videos है, college notification की, cat revision videos, या फिर जो आपको time-to-time updates मिलते रहते हैं, उनके notifications आपको मिल जाए, इसके साथ ही, instagram पे हमारा channel is studyables education, इसको follow कर लेना है, daily basis पे quant, short-cut, vocabulary words, current affairs आपको मिलती रहती है, तो सबसे पहले, अगर मैं IMT की बात करूँ तो इसके चार campus है, गाजियाबाद campus, नागपूर, हैदराबाद और दूबई, जो अच्छी बात है इस college के form के साथ, कि आपका एक common application form होता है, मतलब एक ही form से, आप जो सारे campus है, उनको take कर सकते हो, तो सबसे पहले important dates की बात करते हैं, जो आपका form start हुआ है, वो 15 September से start हुआ है जो आपका form close होगा, वो 25th November 21 को close होगा, अब आपको यहाँ पर यह समझना है कि जो previous years का data है, उसके according में आपको बतारूं कि IMT के जो forms है, वो reopen भी होते हैं, मतलब जब आपका cat result आ जाता है, तो IMT फिट से form को reopen कर देता है, ताकि और जादा लोग यहाँ पे apply कर सके, तो है, अब अगर मैं बात करूँ, उसके बाद क्या चीज़े हैं, तो IMT का जो process है, वो second week of February से start हो जाता है, third week में आपका result आ जाएगा, उसके बाद आपका college start होगा, देखो reopen वाली जो बात है, यह हर साल होती है, last 4-5 सालों से मैं देख रहा हूँ, लेकिन अगर आप फिर भी कोई risk नहीं लेना चाहते, तो आप पहले भी अपना form fill कर सकते हो, अब अगर मैं बात करूँ, eligibility की, तो भाई, यहाँ पर क्या चीज़ मेंशन है, कौन-कौन से exam accept होते हैं, यहाँ पर बच्चों को थोड़ा सा confusion रहता है, तो बहुत ध्यान से यह चीज़ समझ लेना, IMT गा आने वाला हूँ, अगर मैं IMT नागपूर और IMT हैदरबाद की बात करूँ, तो वहाँ पर CAT, Z, GMAT के साथ, CMAT का जो पेपर होता है, वो भी accept होता है, तो काफी सारे बच्चों के माइंड में doubt रहता है, सर अगर मैं CMAT में 99% है ले आँ, तो मुझे IMT गाजियाबाद से call आ की क्या, तो the answer is no, because CMAT का जो पेपर है, वो सिरफ IMT नागपूर और हिदरबाद में ही accept होता है, ठीक है, गाजियाबाद में अगर आपको admission लेना है, तो CAT, Z, GMAT के थ्रूई आप admission ले सकते हो, अब जो selection process होता है, वो क्या होता है, वो आपका बई, cut-off score क्या है, वो देखा ज जाता है, उसके बाद work experience कितना है, देको इस college में fresh and work experience दोनों बच्चों को opportunity मिलती है, तो आप apply कर सकते हो, और उसके बाद आपके admission process में कैसा performance रहा, बतला आपने interview में कैसे perform किया, इन चारों को add कर दिया जाता है, और then end में आपकी एक merit list बनती है, अगर मैं सबते पहले placements क की बात करूं, तो भई इस college की placement क्या रही है, आइम टी गाज़िबात की बता रहा हूं, 12.61 लाग का average package रहा है, and 12 लाग आपका median salary रहा है, और highest salary की बात करें, तो 29 लाग कर रहा है, जो अच्छी बात है, वो यह है कि हर एक sector, हर एक domain की, यहाँ पे companies आप देख सकते हो, IT की, BFSI, FMCG, consulting, engineering, healthcare, automobile, others, e-commerce, logistics, तो हर एक sector से, यहाँ पे offer आते हैं, अगर आप companies देखना चाहते हो, तो Accenture हो गया, Adani, Amazon, Bajaj, फिर उसके बाद आप देख सकते हो, Bank of America, Cognizant, Delivery, DCM Shriram, तो काफी सारी top companies, इस college में recruit करने के लिए आती है, अब अगर मैं बात करूं, किस type का profile रहता है, जो students है, तो जो इनका 2023 वाला batch है, मतलब जिन्होंने last year admission लिया है, अगर आप वहाँ पे देखोगे, तो भाई, engineering के 48% बच्चे, management के बच्चे, मतलब जो BBA, BMS, 11.87, फिर science के 7% बच्चे, commerce के 3.77, arts के 3.77, and other stream के, तो भाई, इन्होंने एक diverse profile रखी है, definitely engineers जाद है because वो जादा apply करते हैं, बट उसके बाद भी आप देख सकते हो, other stream से भी, काफी सारे बच्चे यहाँ पे profile का part end, अगर आप work experience की बात करें, तो भाई, 0 से 2 years का जिनका experience है, 87% बच्चे है, जिनका 2 years से जादा का experience है, वो 13% बच्चे है, तो अगर आप एक essay student हो, जो fresher है, य अगर मैं IMT गाजयबाद की बात करूँ, तो जो आपकी cutoff रहती है, वो around 90 percentile रहती है, cat और zat में, तो अगर आप cat और zat की तरूप apply कर रहे हो, तो cat और zat में आपको 90 percentile लाना है, तो आपको call आ जाएगी, sectional cutoff नहीं चाहिए होती, उस column में, overall आपको 90 percentile चाहिए, अगर आप GMAT के तरूप apply कर रहे हो, तो around अगर आपका score 650 है, तो आपको IMT गाजयबाद से call आ जाएगी, और अगर मैं बात करूँ, other campuses की, जो इनके other campuses हैं, जैसे की, आपका हो गया, नाथपूर campus, and Hyderabad campus, तो भाई, अगर मैं in campuses की बात करूँ, तो भाई, इनकी जो cutoff रहती है, वो आ आप देख सकते हो, CADZ में, अगर 7080 है, तो आपको call आ जाती है, CMAT में अगर आपका score है, तो आपको यहां से call बन जाती है, ठीक है, और अगर आपको इन campuses की placement देखने हैं, यह जो campus है, यह कैसा perform कर रहे हैं, तो मैंने नीचे आपको पूरी की पूरी placement report का link दे दिया है, वहा flagship campus, अगर आप अपनी MBA मार्केटिंग में करना चाते हो, तो उसके लिए यह बहुत ही अच्छा college माना जाता है, ठीक है, अब हम बात करते हैं, कि सर हमें apply करना चाहिए, कि नहीं करना चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा, कि आपको apply कर देना चाहिए, उसका reason क्या है, समझ percentile आ गई, तो आपको IMT गाजेबास से call आ जाएगी, God forbid अगर आपकी percentile थोड़ी सी कम रह जाते है, लेटसे आपकी 75-80 की रेंज में percentile रह जाते है, 70 की रेंज में रह जाती है, तब भी आपके सामने नाथपूर और हैदराबाद का backup बन जाता है, अगर आपको इससे अच option भी open हो जाए, and multiple campus आपके सामने open हो गए, जिनकी अलग-अलग cut off है, ठीक है, तो नीचे again मैंने description लिंक दे रखाया, वहाँ पे जाके पूरा form अपना fill कर सकते हो, अप्लाय कर सकते हो, future में इसका form reopen होता है, last 4-5 years से तो हो रहा है, तो आप उसका wait करना चाते हो, तो that's up to you, so I hope आपको ये वीडियो helpful रगी होगी, अगर आप किसी course में enroll करना चाते हो, चाये वो cat के courses हो, या other exams के किसी test series में enroll करना चाते हो, तो आप मारी website पर जा सकते हो, studybus.co.in, otherwise आप आप में whatsapp कर सकते हो, और वहाँ पे आप कोई भी अपनी query पूर सकते हो, so thank you so much, all the best and take care.